देश में लगे लॉकडाउन के बीच आज कुछ छूट दी गई है। गृह मंत्रालय ने एडवाइजरी में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ ही दुकानों को खोलने की अनुमति दी है। हाल ही में गृह मंत्रालय ने E-Commerce कंपनियों के लिए नई एडवाइजरी जारी की है, जिसके तहत इन कंपनियों को जरूरी सामान बेचने की अनुमति दी गई है। E-Commerce कंपनियों ने जारी एडवाइजरी के मुताबिक अब अमेजॉन और फ्लिपकार्ट जैसी E-Commerce कंपनियों से आप खाने-पीने से जुड़े प्रोडक्ट ही मंगा सकते हैं। वहीं फ्रिज, कूलर, एसी समेत अन्य प्रोडक्ट फिलहाल नहीं मंगाए जा सकेंगे। दरअसल पहले सरकार ने कहा था कि 20 अप्रैल से E-Commerce वेबसाइट पर मोबाइल फोन, टीवी, लैपटॉप जैसे इलेक्ट्रॉनिक उत्पादन उपलब्ध होंगे। इसकी डिलीवरी के वक्त स्थानीय स्तर पर मंजूरी लेनी होगी, लेकिन इस फैसले का व्यापारियों के संगठन confederation of all India traders ने विरोध किया था, जिसके बाद सरकार ने इस पर रोक लगा दी थी। तब से सभी प्रोडक्ट लॉकडाउन खत्म होने के बाद उपलब्ध होंगे। व्यापारियों के संगठन कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडिया ट्रेडर्स ने जल्द एक राष्ट्रीय E-Commerce मार्केट प्लेस शुरू करने की घोषणा की है। कोरोना वायरस महामारी के बीच स्थानीय किराना दुकानदारों की मदद के लिए ये ई मार्केट प्लेस शुरू किया जा रहा है। इस E-Commerce पोर्टल पर देश के सात करोड़ व्यापारियों को जोड़ने का लक्ष्य होगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.